हेलो दोस्तों, आप सबका OP study solution में स्वागत है। तो आज मैं दोस्तों क्लास ट्वेल्थ का जो है बायोलॉजी का मॉडल पेपर क्वेश्चन सॉल्यूशन करवाने वाला हूं। इस वीडियो में मैं दोस्तों आपको सारे objective क्वेश्चन के सॉल्यूशन करवाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। दोस्तों इस वीडियो में मैंने बायोलॉजी के इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में जो है क्वेश्चन पेपर लिए हैं। तो दोनों मीडियम के स्टूडेंट जो है इनको इनके दोनों मीडियम के स्टूडेंट के लिए वीडियो है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करें। दोस्तों ये मॉडल पेपर क्वेश्चन है आपका कल बायोलॉजी का क्लास ट्वेल्थ का जो है कल बायोलॉजी का एग्जाम है। दोस्तों इसी पैटर्न के अनुसार जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन रहेंगे। दोस्तों चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों अस्सी नंबर का आपका क्वेश्चन पेपर होता है, बीस नंबर आपका प्रैक्टिकल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों पहला जो क्वेश्चन है हमारा ऑब्जेक्टिव टैब है, in fungi dash not present. तो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, मतलब इसका हिंदी में देखिएगा, फंगी मतलब कवक, कवक में क्या नहीं पाया जाता है। हिंदी मीडियम में ये यहाँ पे देख सकते हैं, कवक में क्या नहीं पाया जाता, तो पर्णहरित, क्या पर्णहरित जो है कवक में नहीं पाया जाता है, ठीक है। और हिंदी में, और सॉरी इसको इंग्लिश में बोलते हैं दोस्तों leafy, L E A F Y, ठीक है। चलिए उस तरह दूसरा हो जाएगा डेंटालियम इज कॉल्ड, तो हमारा दोस्तों ये इसका हो जाएगा जीनस, ऑक्टोपस का ही दूसरा नाम होता है डेल्टालियम। और दोस्तों अब आ जाइए, अब नीचे देख सकते हैं दोस्तों हमारा डी नंबर आ जाइए, एडिबल पार्ट ऑफ, ओ एडिबल नहीं होगा दोस्तों, इटेबल होगा। यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ठीक है, क्या एडिबल नहीं होगा, ये इटेबल होगा, मतलब E A T बल बी एल ई, इटेबल मतलब एप्पल का जो होगा, इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट है, आप देख लीजिएगा। एप्पल का कौन सा भाग जो होता है खाने वाला होता है, तो दोस्तों एप्पल का जो होता है कौन सा भाग खाने वाला है, तो, तो उसमें जूस जो होता है, रस बोल सकते हैं दोस्तों, जूस ही खाने वाला होता है। दूसरा आ, उसका जो तना तो होता नहीं है दोस्तों, क्या है, आ, और एप्पल जो होता है हमारा वो होता है आभासी फल बोलते हैं एप्पल को, दूसरे दूसरे भाषा में दोस्तों आभासी फल भी बोलते हैं। और उसका जूस जो होता है वही खाने वाला फल होता है, ठीक है। अब यहाँ पे फुल नेम ऑफ डीएनए, तो डीएनए का हमारा फुल नेम क्या हो जाएगा दोस्तों, मैं बता दूं, D E O X, deoxy ribo, ठीक है, ये हो गया डी एक्स डीऑक्सी रिबो। उसके बाद N U L C I E deoxy, मैं एक बार दोबारा से लिख दूँ दोस्तों, ये बड़ा नाम है इसका। क्या होता है डीएनए का फुल नेम क्या होता है, डीऑक्सी, क्या होता है D E O X Y, deoxy ribo R I B O, ठीक है। उसके बाद हो जाएगा N U न्यूक्लिक, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे न्यूक्लिक एसिड हो जाएगा, ठीक है। डीऑक्सी रिबो न्यूक्लिक एसिड हमारा हो जाएगा डीएनए का फुल फॉर्म, समझ गए दोस्तों। अब आज दोस्तों दूसरा नंबर आ जाइए, हमारा मल्टीपल चॉइस वाले ये क्वेश्चन है, cell wall of bacterium is made of, तो हमारा हो जाएगा सेलुलोज। दो का एक हमारा पहला नंबर आंसर हो जाएगा। इस तरह onion is modification of stem, मतलब दोस्तों प्याज का कौन सा, प्याज हमारा दोस्तों मैं बता दूं इसका हिंदी में, हाँ प्याज किसका रूपांतरण है, तो हमारा हो जाएगा स्टेम, तना, ठीक है, हिंदी में आप लोग इसको तना बोल सकते हैं, समझ गए दोस्तों। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों साइनोसिस, साइनस जो होता है दोस्तों किसके कारण होता है, क्या कॉज होता है, तो दोस्तों इसमें से कोई नहीं है, ये वाटर पोल्यूशन ये सब के कारण थोड़ी होता है, तो नन ऑफ दीज हो जाएगा, ठीक है। साइनस दोस्तों सर्दी जुकाम वाला बीमारी है, वो बैक्टीरियल और वायरल वायरल फंगस वगैरह होता है उससे होता है, ठीक है, वायरस के वगैरह, वायरस के द्वारा जो होता है, बैक्टीरियल जो होता है उसके द्वारा होता है। तो ये सब ऑप्शन में ये गलत हो जाएगा, तो इनमें कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो चौथा नंबर हो जाएगा नन ऑफ दिस, ठीक है दोस्तों। आ, उसके बाद आ जाइए दोस्तों रिंग वार्म, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ring worm is categorised which type of disease, तो हमारा हो जाएगा दोस्तों ये कवक जो होता है दोस्तों, सॉरी दाद जो होता है किस प्रकार का रोग है, इसका हिंदी में आप नीचे देखिएगा तो दाद जो होता है किस प्रकार का रोग होता है, तो हमारा दाद जो होता है दोस्तों वो क्या होता है, वायरस, मतलब वायरल डिजीज हो जाती है, सॉरी वायरल डिजीज होता है, ठीक है, मतलब विषाणु जनित रोग है, तो हमारा दूसरा नंबर ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नीचे आ जाइए दोस्तों, अब हमारा दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हैं ये ट्रू फॉल्स वाला है, तो आप इसको मिला लीजिएगा, ट्रू फॉल्स कर लीजिए, जो सही होगा सही कर लीजिएगा, गलत गलत। अब यहाँ पे चौथा नंबर इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं चौथा मैचिंग वाला है, टाइफाइड, ठीक है, तो हमारा टाइफाइड का जो हो जाएगा ये हो जाएगा तीसरा नंबर हो जाएगा, मैं मिला देता हूँ, और बी का हमारा हो जाएगा दोस्तों चौथा नंबर हो जाएगा, फिर तीन का ए हो जाएगा, और फिर हमारा चार का दो हो जाएगा, फिर हमारा ये हो जाएगा, ठीक है। एक का हमारा क्या हो गया दोस्तों, एक का जो हमारा हो जाएगा दोस्तों वो तीन नंबर ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, एक का हमारा तीन, दो का हमारा चार, समझ गए दोस्तों, फिर तीन का हमारा एक, और फिर चार का हमारा दो, और पाँच का पाँच, समझ गए दोस्तों, मैंने मिला दिया। तो दोस्तों यहीं तक ऑब्जेक्टिव थे, खत्म हो गया। अब यहाँ पे आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, देख सकते हैं इस तरह से आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आप इसको अपना अच्छा से तैयार कर लीजिएगा। नीचे आ जाइए दोस्तों, हिंदी मीडियम के लिए भी मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। तो यहाँ पे कवक मतलब दोस्तों कवक में पर्णहरित, क्या पर्णहरित अभी मैंने बताया पर्णहरित, फिर ऊपर मैंने बता दिया दोस्तों, आप अपना लिख सकते हैं। अब इसका मैं बता देता हूँ, दो का एक हमारा हो जाएगा सेलुलोज। अब प्याज किसका रूपांतरण है, तो हमारा तना का हो जाएगा। यहाँ पे साइनोसिस, तो ये हमारा डी हो जाएगा, किसी ये सब गलत है मतलब कि डी हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं दाद किस प्रकार का रोग है, तो विषाणु जनित है, ठीक है। अब ये अपना मैच कर लीजिएगा, ये ट्रू फॉल्स वाला है। अब नीचे आ जाइए दोस्तों, नीचे हमारा मैचिंग वाला है, तो मैं ये बता देता हूँ, एक का हमारा तीन, दो का हमारा चार, तीन का एक, और ये हमारा डी का दो और ई का पाँच। तो इस तरह से है, इस तरह से मैंने मिला दिया, आप उसको मैच कर सकते हैं। अब और आज ये दोस्तों, और हमारा ये सक, देख सकते हैं अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और नीचे जो हमारा क्वेश्चन है दीर्घ उत्तरीय लॉन्ग टाइप। तो चलिए दोस्तों, इस तरह के आपके एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे तो दोस्तों आप इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। आशा कर दोस्तों आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर लीजिएगा। अगर हम आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा इसी तरह की वीडियो के लिए। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।